नमस्कार मेरे नाम डॉक्टर जीतेन पांडे है और मैं उत्राखन मुक्तुव शिवद्यायलाय में असिस्टिन प्रॉफिसर के रूप में कारे रहे हूँ आज चर्चा का विशय है Communication and Connectivity इस लेक्चर में हम चर्चा करेंगे कि हमें किस प्रकार विभिन जरुवतों के लिए एक से अधिक कम्प्यूटर को जोनने की आवशकता पड़ी हम यह भी चर्चा करेंगे कि इन कम्प्यूटर को आपस में कैसे कनेक किया जाता है इस लेक्चर को देखने और सुनने के बाद आप दूर संचार के विभिन उपयोगों का वर्णन कर पाएंगे विभिन संचार मीडिया का मुल्यांकन कर पाएंगे एक नेटवर्क को परिभाशित कर पाएंगे तथा विभिन प्रकार के नेटवर्क का वर्णन कर पाएंगे एक से अधिक कम्प्यूटर नेट्वर्क के माध्यम से एक दूसरे से जुड़े होते हैं ताकि डेटा का आदान प्रदान किया जा सके और संसाधनों को साजा किया जा सके नेटवर्क के माध्यम से कम्प्यूटर दूसरे कम्प्यूटरों से समवाद इस्तापित कर सकता है नेटवर्क विविद रूपों में आते हैं और विभिन संचार विधियों जैसे Synchronous Communication और Asynchronous Communication का समर्थन करते हैं आईए अब हम कम्प्यूटर नेटवर्क के विभिन उप्योगों की चर्चा करते हैं कम्प्यूटर नेटवर्क का सबसे पहला उप्योग है Communication के लिए हमारे दिन प्रति दिन जीवन में हम नियमित रूप से बात करके लेखन और संकेतों के माध्यम से दूसरे के साथ समवात इस्थापित करते हैं कम्प्यूटर नेटवर्क के माध्यम से जुड़कर एक दूसरे से समवात करते हैं ताकि डेटा और संसाधन साजा किया जा सके उधारन के लिए एक printer जो की एक संसाधन है के साथ दो या अधिक computer को एक दूसरे से connect किया जा सकता है ताकि प्रतेक computer इस एक printer को इस्तमाल कर सके यह एक बहुत छोटे और सरेल नेटवर का उधारन है जिसमें आप network के माधियम से output device को साजा कर रहे हैं एक computer को दूसरे computer से संबाद इस्तापित करने के लिए दोनों computer के बीच signals का आदान प्रदान होता है signal के इस आदान प्रदान से आप ना केवल देश के बलकि network के माधियम से जुड़े विदेश में रहने वाले उपयोग करताओं से भी जुड़ सकते हैं तथा इमेल के माधियम से ना केवल संदेश भेज सकते हैं अपितु फाइलों का आदान प्रदान भी कर सकते हैं computer network का दूती उपयोग है collaboration and sharing के लिए computer संचार ने विभिन संस्कृतियों, महाद्यूपों और समय शेत्रों के उपयोग करताओं के बीच संपर इस्थापित करने की सुविधा प्रदान की है telecommunication technology जैसे landline phone, उग्रह, cable, internet और cell phone technology ने लंबी दूरी पर संचार, संभाव और सस्ती बना दिया है कई वेवसाइक संगठनों और विक्तियों ने internet और telephone के माधियम से teleconferencing और video conferencing सुविधा का फाइदा उठाया है इसके उप्योग से आज उप्योग करता को बैठक या सम्मेलों में जाने के लिए यात्रा करने की जरुवत नहीं है telecommunication technology के उप्योग से करमचारियों को घर से या कारियले से दूर रहकर भी काम करने की सुविधा प्राप्त होती है जिसे इंटरनेट और कंप्योटर के माधियम से उप्योग करता ओफिस के अन्य करमचारियों से जुड़ सकता है इसके अतिरिक इस सुविधा का इस्तमाल करके वह अन्य करमचारियों को डॉक्यमेंट बहित एवं प्राप्त कर सकता है अपना schedule साजा कर सकता है संदेश बहिज सकता है तथा अपने सहकर्मियों के साथ सीधे बात करने में सक्षम है कारियाले से दूर रहकर भी कारियाले से जुड़कर कारी करने को टेली कम्यूटिंग कहा जाता है कंप्यूटर नेटवर्क का तृतिय उप्योग है ट्रांजेक्शन प्रासेसिंग के लिए पूर्व के वर्षों में डेटा और सूचनाय के इंद्री स्थान जिसे हम अंग्रेजी में सेंटरलाइज लोकेशन कहते हैं मैं संग्रहित की जाती थी तथा विभिन्न स्थानों से एक साथ कई उप्योग करता इस सस्थन से जुड़कर लेन देन के लिए ज़रूरी डेटा और इंफोर्मेशन को प्राप कर सकते थे सेंटरल प्रोसेसर या स्टोरेज जिससे सभी यूजर जुड़े होते हैं के द्वारा सभी यूजर के अनुड़ोद या रिक्वेस्ट पर बड़ी मात्रा में डेटा और इंफोर्मेशन के आदान प्रदान में समय लगता था इस तक्नीक से कई समझ से आए उत्पन्न हुई क्योंकि हर बार प्रतियक यूजर इस सिस्टम से जुड़कर समय पर सुचना प्राप्त करने में सक्षम नहीं था क्योंकि यूजर के सिस्टम और सेंट्रलाइज प्रसेसर के बीच भारी मात्रा में डेटा का आदान प्रदान सिस्टम की स्पीट को धीमा कर देता था और कई बार सिस्टम क्रैश हो जाता था या फिर उसे शटड़ाउन करना पड़ता था कंप्यूटर संचार प्रणाली के माध्यम से कंपनियां अपने अपने व्यापार का विस्तार कर सकती हैं तथा दूसरी बिल्डिंग, दूसरे शहर या फिर दूसरे देशों में स्थित अपनी सहाय कंपनियों या शाखाओं से कंप्यूटर संचार प्रणाली के माध्यम से जुड़कर इनका संचालन कर सकती हैं कई बड़े कॉपरेट अपने प्रमुख रहोंकों के सिस्टम के साथ अपने सिस्टम को लिंक करते हैं यह इंटर और्गनाइजेशनल सिस्टम लिंक कमपनी के सिस्टम को आपूर्ती करता के सिस्टम से इलेक्ट्रोनिक डेटा एक्सचेंज या EDI के लिए लिंक करता है जिससे ओर्डर की प्रोसेसिंग और लेन देन बहुत सिग्रता से निस्पादित किये जा सकते हैं कम्प्यूटर नेटवर्क का चतुर्थ उप्योग है इन्फॉर्मेशन रिट्रीवल के लिए इन्फॉर्मेशन रिट्रीवल का उप्योग व्याप्यार उद्ध्योग अनुस्यंदान संगठनों मनुरंजन आदी के शेत्र में डिजिटल शेत्र में डिसिजन मेकिंग के लिए होता है नीजी या सारवजनिक डेटाबेस में विभिन प्रकार की जानकारियां जैसे म्यूजिक, टेक्स, साउंड आदी को संग्रिहित किया जा सकता है एक बार इन डेटाबेस के ऑनलाइन उपलब्ध होने पर उन्हें इंटरनेट या इंटरनेट के माध्यम से चुनिंदा व्यक्तियों द्वारा इन डेटाबेस तक पहुँचा जा सकता है कम्प्यूटर नेटवर का पाचवा उपयोग है electronic mail और electronic messaging के लिए electronic mail और electronic messaging का उपयोग सभी उम्र के लोग के बीच संचार के माध्यम के रूप में किया जाता है messaging में cellular phone का इस्तमाल करते हुए text messaging, msn और google talk जैसे program का उपयोग करके online messaging करना भी शामिल है फेक्स द्वारा संदेश भीजना और प्राप्त करना, पेजिंग, वईस मेल आधी एलेक्ट्रोनिक मेसेजिंग के अन्य तरीके हैं Electronic mail या email और online messaging द्वारा document के soft copy को attachment के रूप में भेजा जाना भी संभाव है Computer Network का छटा उप्योग है efficient और effective communication के लिए Computer संचार को प्रभावी और कुशल बनाने के लिए कई एजेंसियों का योगदान है जिन में विभिन देशों की टेलिकॉम, केबल और उप्ग्रेड कमपनियां शामिल है इसके साथ साथ कई internet सेवा प्रदाता या ISP कमपनी भी शामिल है जो internet तक पहुँच को संभव बनाते हैं वास्तव में सूशना और संचार प्रद्योगी की या ICT के संचालन और प्रबंधन में कई वेवसाइक संगठन जैसे Software Development कमपनियां, Hardware Development कमपनियां, Custom Development कमपनियां, Online Communication कमपनियां शामिल हैं तथा internet का संचालन इन संगठनों के आपसी सयोग एवं समन्यस से ही संभव है चुकि internet के संचालन पर किसी एक देश का अधिकार नहीं है तथा इसका संचालन विभिन देश और संगठन द्वारा सम्मिलित रूप से किया जाता है अतह इन देशों की सरकारों से अपेक्षित है कि वे आम जन्त तक डेटा की पहुँच एवं डेटा की उपियोग को सुगम बनाए आईए अब हम जानते हैं कि कम्प्यूटरों को आपस में कनेक कैसे किया जाता है कम्प्यूटर के माध्यम से संचार सुवीधा को सक्षम गनाने के लिए वायर्ड या वायरलेस मीडिया जैसे ट्विस्टिट पेर, को एक्सल केबल और फाइबर ऑप्टिक्स केबल आदी का उप्योग किया जाता है ट्विस्टिट पेर और को एक्सल केबल विद्यूट आवरतियों या इलेक्ट्रिक फ्रिक्वेंसी के माध्यम से टेटा संचारित करते हैं इसलिए इन तारों को पानी और विद्यूट चुम्बकिये तरंगों से सुरक्षत रहनी की जरुवत होती है फाइबर ओप्टिक केबल में क्लास एवं प्लास्टिक ट्यूब से रिफ्लेक्शन ओफ लाइट के सिद्धान पर कारी करते हुए तेज गती से तथा अधिक दूरी पर डेटा संचारित हो सकता है फाइबर ओप्टिक केबल अजय धात्तारों की तुलना में अधिक सूरक्षत पतले और हलके होते हैं तथा वे रेडियो और विद्यूत चुम्बकिय शेत्र से प्रभावित नहीं होते हैं हाला कि fiber optical cable बहुत महंगे होते हैं तथा इनका installation करना भी मुश्किल होता है फिर भी अपने गुण दर्मों के कारण वे telephone कंपनियों, बैंकों, टेलेविजन कंपनियों के बीच बहुत लोग प्री हैं तथा ये कंपनिया twisted pair coaxle cable को बदल कर fiber optics cable install कर रहे हैं wireless media wireless media जैसा की नाम से ही स्पष्ट है एक ऐसा दूर संचार network है जिसमें computer, wire यानि तार के उपयोग के बीना जोड़ा जाता है wireless network system, cellular technology का इस्तमाल करते हैं जो उपग्रहों, रेडियों और अनि संक्योतों का उपयोग कर दुनिया भर में जमीन और समुद्र पर संचार की शमता प्रदान करते हैं wireless network के माध्यम से आप छोटे कार्या लेओं या फिर दुनिया भर में फैले अपने व्यवसाइक प्रतिष्ठानों में जल्दी से डेटा भेज सकते हैं तथा डेटा प्राप्ट कर सकते हैं इससे भी महतपूर बात यह है कि wireless media द्वारा इंटरनेट से कनेट करना अपिक्षक्रित सस्ता है और यह विकाश्रील देशों जहां पर बुनियादी सुविधाओं और संसाधनों का अभाव है के लिए बहुत उपयोगी है wireless network बहुत सारी उलजी हुई network केबल से निजात दिलाता है तथा उपयोग करता को अधिक घतिशीलता प्रदान करता है हाला कि wireless media का इस्तेमाल करने के कुछ नुकसान भी है दूसरे network से interference के कारण radio signal ब्लॉक हो सकते हैं जिस से संचार में विवधान आ सकता है आईए अब हम चर्चा करते हैं कि आपस में संवात करने के लिए इन computer को आपस में जुड़ा कैसे जाता है network computer का एक संग्रह है जो आपस में जुड़े हुए हैं network की physical layout को topology कहा जाता है जब topology sketching करते हैं तो प्रते कंप्यूटर workstation, file server या अन्य peripheral devices को आम तोर पर एक node कहा जाता है network topology विभिन nodes या टर्मिनल को आपस में जुड़ने का तरीका है यह विभिन nodes के बीच बहुतिक संरचना को दर्शाता है network संरचना का अर्थ है network तारों की तर्गों व्यवस्था अन्य शब्दों में computer का आपस में जुड़ने का ढंग ही network topology कहलाता है आईए अब हम विभिन प्रकार की network topology की चर्चा करते हैं bus topology bus topology में एक ही तार या cable का प्रियोग होता है जिसे हम backbone कहते हैं और सभी computer को backbone से एक ही क्रम में जोड़ा जाता है तार के प्रारम और तथा अन्त में एक विशेश प्रकार का संयंत्र या device लगा होता है जिसे terminator कहते हैं इसका कारिय संकेतों का नियंतर करना होता है कोई भी node किसी दूसरी node को data प्रेशित करना चाहता है तो उसे देखना होता है कि बस में कोई data प्रवावित तो नहीं हो रहा बस के खाली रहने पर ही node data प्रेशित कर सकता है बस topology के कई लाब हैं जैसे बस topology को स्तापित या install करना आसान होता है अन्य topology की तुलना में कम cable की अवशक्ता होती है बस topology को इस्तमाल करने के कई हानिया भी हैं जैसे किसी एक computer की खराबी पर सारा data संचार रुख जाता है तथा बाद में किसी computer को जोड़ना अपेक्शाक्रिक्त कठिन है star topology इस network में एक host computer होता है जिसे हब कहते हैं इसे सिधे विभिन local computer से जुड़ा जाता है इनको आपस में host computer द्वारा जोड़ा जाता है host computer द्वारा ही पूरे network को कंट्रोल किया जाता है star topology को इस्तमाल करने के कई लाव हैं जैसे इस network topology में एक computer से host computer को जोड़ने में line बिचाने की लागत कम आती है इसमें local computer की संख्या बढ़ाय जाने पर एक computer से दूसरे computer पर सूशनाओं के आदान प्रदान की गती प्रभावित नहीं होती अपितु उसके कारे करने की गती बढ़ जाती है क्योंकि दो computer के बीच host computer ही होता है यदि कोई local computer खराब होता है तो शेष network इससे प्रभावित नहीं होता star topology को इस्तमाल करने की कई हानिया भी है star topology का पूरा तंत्र host computer पर निरभर होता है यदि host computer खराब हो जाए तो पूरा network फेल हो जाता है ring topology ring topology में कोई host मुख्य या controlling computer नहीं होता है इसमें सभी computer एक गोलाकार आकरती में लगे होते हैं तथा प्रत्येक computer अपने अधिनस्त या subordinate computer से जुड़े होते हैं किन्तु इसमें कोई भी computer master नहीं होता इसे circular topology भी कहा जाता है ring topology में साधारन गती से data का आधानपदान होता है तथा एक computer से किसी दूसरी computer को data प्राप्त करने पर उनके मध्य के अन्य computer को यह निर्धारित करना होता है कि उक्त data उनके लिए है या नहीं ring topology को इस्तमाल करने के कई लाब है यह network अधिक कुशलता से कारी करता है क्योंकि इसमें कोई host या controlling computer नहीं होता यह star से अधिक विश्वसनी है क्योंकि यह किसी भी एक computer पर निर्भन नहीं होता इस network की यदि एक line या computer कारी करना बन कर दे तो दूसरी दिशा की line के द्वारा काम लिया जा सकता है ring topology को इस्तमाल करने की कई हानिया भी है इसकी गती network में लगे computer पर निर्भन करती है यदि computer कम है तो गती अधिक होगी और यदि computer की संख्या जादा है तो गती कम होगी यह स्टार network की तुलना में कम प्रचलित है क्योंकि इस network पर कार करने के लिए अत्यन्त जटिल software की आवशकता होती है mesh topology mesh topology को mesh भी कहते है mesh एक network topology है जिसमें सैयंत या devices network node के मध्य कई अतरिक अन्था संबंध या interconnection से जुड़े होते है अर्थात mesh topology में प्रतियक node network के अन्य सभी node से जुड़े होते है mesh topology में सारे computer कहीं न कहीं एक दूसरे से जुड़े होते है और एक दूसरे से जुड़े होने के कारण ये अपनी सुषनाओं का आदान प्रदान आसानी से कर सकते है इसमें कोई host computer नहीं होता इसके कई lab है सारे computer एक दूसरे से interconnected होते हैं अतार इसमें किसी भी source से कई मार्गों से संदेश भीजा जा सकता है एक रूट के फेल हो जाने पर दूसरे रूट से डेटा प्रेशित किया जा सकता है यहाँ नेटवर्क उच्छे ट्रैफिक की स्तिती में रूट को ध्यान में रखते हुए उप्यूर किया जाता है इसमें किसी भी source से कई मार्गों से संदेश भीजा जा सकता है इस नेटवर्क का इस्तमाल High Security Application में डेटा प्रेशित करने किया जाता है इसको इस्तमाल करने की कई हानियां भी है पूनतह इंटर कनेक्टिड मेस नेटवर्क खरचीला है क्योंकि इसमें ज्यादा केबल तथा प्रतियक नोड में इंटेलिजेंस की आउशकता होती है अब तक की चर्चा में हमने दूर संचार के विभिन उपियोंगों की बारे में जाना विभिन संचार मीडिया का मुल्यांकन किया नेट्वर्क तथा नेट्वर्क टोपलोजी को परिभाशित किया तथा विभिन उप्रकार की टोपलोजी के गुर्दोशों की चर्चा करेंगे नमस्कार